हेलो फ्रेंज, वेलकम तो डॉल्फिन अप्लाइंस चैनल, आप सभी का खुकूप सागत यमार यूटीब चैनल में दोस्तो जेचे के आप जानते हो के डॉल्फिन अप्लाइंस कमदी कुछ ना कुछ नहीं है, कुछ ना कुछ एट्रेक्टिव, कुछ ना कुछ हटके मार्किट से कुछ अलग लेके आती है दोस्तो तो वैसे ही है, आज हम आपके लिए ऐसा बिजनेस लेके आए दोस्तो जिसके अंदर आप रोजाना 5,000 रुपे तक काम प्रॉफिट कर सकते हो दोस्तो, मिनिमूम 5,000 रुपिस का कम से कम प्रॉफिट कर सकते हो दोस्तो टीके तो ये business कीम आपको पूरी जानकरी ये video के ऐंदर देंगे कि कितना varieties बनता है कैसी machine है कैसे चलती है machine की price क्या है machine के साथ क्या-क्या सामान फ्रेमे मिलता है क्या-क्या चीजud complimentary है हर एक detail से video के अंदर देंगे दोस्तो तो video को end तक देखे तो जिससे आपको जानकरी पूरी मिले कि भीजनेस क्या है और कैसे चलती हो और कैसे ओपरेट होती है पूरी जानकरी इए वीडियो के अंदर मिले तो चलो दोस्तो टाइम दोए बिना वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बताते हैं कि क्या प्रोडक्ट है सबसे पहले मैं बता दू दोस्तो कि हमारी नोन इलेट्रिक सोडा मशीन है जो पावर के बिना चलने वाली है विदाउट इलेट्रिसिटी चलने वाली सोडा मशीन है दोस्तों, जिसके अंदर ना तो रिक्वारेट है, बेटरी की कोई रिक्वारेट है, ना तो कोई पावर की रिक्वारेट है, कोई भी चीज की इसके अंदर रिक्वारेट नहीं है, यह बिजनेस है, स्मॉल साइज की म या दुकान का किराय रहता है तो इतना किराय करके बिजनेस नहीं कर सकते हैं तो उसके लिए आप कोई भी लारी यह रेकड़ी यह वहां पर रखके यह बिजनेस कर सकते हो दोस्तों और इसके अंदर आप अलग-अलग 40 तरीका का वेराइटीस बना सकते हो दोस्तों तो वेरा के अंदर आपको पूरी बहुत चांदकरी देंगे ओ चालिस अलग-अलग वेरेटिस और सबसे पहले में दोस्तों बता दू कि कि आप पूरी नौन इलेट्रिक पुरी ठीनलेश टिल से बनागी जाती है या आप देख सकते हो पूरी stainless steel से कहीं पे भी loha या MS हमने यूज नहीं किया है दोस्तों इसके अंदर ठीके और पूरी इतनी ही setup है यहां से लेके यहां तक ही setup है इसको आप कोई भी राली रेकड़ी है ओटो रिक्षा है या cycle है पीछे box वाला या कहीं पे भी इसको आप अलग अलग वेराइटिस का छेयर बना है इसके हम अरणा हुआ दोस्तव हघ्स प्रुधन टर के अंदर वालग अकोनधी बरा हुआ अनुक्त एक रिखा हम नित्थन ने बनाए है तो इससक्त तो बना है यहां पे बना सकते हो पर इंदर हॉआजम निबू हमने द हमने निम यहां पर निम्बू और लाइम भी लग बनाया है उसका भी मापको ड्रिंक बनाए गया मशीन का क्या setup है तो मशीन का दो ही setup है दोस्तों एक मशीन है और इसका सिलिंडर एक दो चीजी हैं मशीन का setup यह आप देख सकते हैं और मार्किट में जो छोटी फुस्पुस वाली और दबाने वाली बटन वाली सोडा मशीन आती है सस्ती उसके अंदर और इसमें क्या खास्यत है दोस्तों यह मशीन के अंदर पावर और स्ट्रॉंग क्वालेटी मिलती है बुस्टर सोडा मिलती है जो फुस्पुस वाली मशीन में नहीं मिल पाती है ठीक है और इसकी प्रोड़क्शन कैपेसिटी रोजाना 600 गलास की यह 600 गलास तक का आप बिजनेश कर सकते हो अगर आप एक गलास दस रुपे का सेल कर रहे हो तो रोजाना 600 गलास का बिजनेस कर सकते हो दोस्तों इसके अंदर ठीक है और हम आपको इसको उपरेट करके चला के बताएंगे कि इसको operate कैसे की जाती है कैसे चलाती है दोस्तों ही машIn में कैसे operate होती है कैसे drink बनाए जाता है सबसे बेले में आपको नॉर्मनल सोडा बना के दिखाता हूँ मैं इसके अंदर से एक नॉर्मनल शोडा निकलेगा आप देख सकते है इसके अंदर से एक नॉर्मल सोडा है, एक दम स्ट्रॉंग और चील्ड निकलता है, ठंडा होके निकलता है, आपको चील्ड या बरफ या कुछ भी डालने का ज़रूरत नहीं है, पूरा चील्ड और ठंडा है यह, एक दम ड्रिंकिंग के लिए तैयार है, जो किनली और लहर करेंगे एक इस ताइब का ट्रिंक है, ऩ्विकलता होके इस सब्सक्राइब का और लुप आटना है, तो कोई कस्टमर मांगता है, अब उसको एक और अटना प्लेवर भी बना दे सकते हो, जैसे आप इसके अंदर पेले यह एक और अरेणज का फ्लेवर ट्रिंक कर सकते हो, यह वो रेंज का फ्लेवर, हमने डाल दिया है प्लस इसके अंदर आम प्लेंट स्वोड़ा मिक्स कर देंगे कि आप स्ट्रॉंग का कॉलेटी देखिया बबल आरहे है इसके अंदर आप देख सकते हैं पुरा यह उरेंज का ट्रिंग है प्लस आपको इसको मिक्चर करके दे देना है कस्टमर को यह ओरेंज का ट्रिंग तही आर हो चुका है वही तरीके से आप दूसरा फ्लेवर भी कस्टमर को बना के दे सकते हो जैसे कोई कस्टमर लाइम लेमन मांगता है तो इसका लाइम लेमन का फ्लेवर से यह लाइम लेमन भी आप उनको दे सकते हो इसे भर के लाइम लेमन हो गया लाइम लेमन मिक्स करेंगे लाइम लेमन तेयार हो चुका है यह आप देख सकते हैं बुरा उसके बाद अगर कोई कस्टरमर कोला मांगता है अब के पास तो यह कोला का ट्रेव लिंक है वेसा अलग-अलग 40 तरीके का अलग-अलग फ्लेवर साप रख सकते हो इसके इंदर अभी हमने चार फ्लेवर ही रखे है लेकिन हमारे पास इसमें 40 अलग अलग वेराइटीज है जब स्ट्रॉंगनेश देखे गोलेटी देखे दोस्तों इसका बुबल्स जो आ रहा है उससे आपको मालूम हो जाएगा क्या पावर कितना है स्ट्रॉंग कितना है सोडा और एकदम चील्ड और ठंडा सोडा है देखे आप पुरा अब देख सकते हैं पुरा वही साब से कोई कस्टमर मांगता है कि निम्बू सोडा पी नहीं उसको तो आप उसको निम्बू मसाले वाला हजमा हजम माला भी सोडा दे सकते हो यहां पर निम्बू है यह निम्बू को कशने के लिए इसका मशीन है आप देख सकते हैं लाइम है अब नेच्रल और फ्रेस लाइम डाल दी है इसके इंदर उसके बाद इसका जीरा का पड़ी की डाल देंगे इसमें जब देख सकते हैं जीरा मसाला उसका पावडर रहता है पावडर डाल देंगे इसमें यह हजमाजम टाइप का मसाला वादा प्लेन सोडा हो गया जो आयरुवेडिक ड्रिंग बोला जाता है इसको अब देखिए कितना बबल सारा इसका स्ट्रॉंगनेस देखिए कोलेटिक आप यह आजमाजम का ट्रिंग टेयर हो चुका है उसके बाद अगर गोई कस्टमर प्लेन सोडा मांगता है अब से यह प्लेन साधा सोडा है और इसका अगर आपको कुलेटिक चेक करना है तो इसके उपर मसाला डालेंगे थोड़ा आप देख सकते बूरा इसके पर मसाला डालेंगे इसलिए आपको मालूम हो जाएगा स्ट्रॉंगनेस कितना है इसका कुलेटिक इए आप देखिए एक दम 供ाल रा रहा हिसके नदर आप देख सकते बुरा इसा दोस्तों आप अलग-अलग drink बना सकते हैं प्लस इसका flavors के पाउंच रहते हैं इस टाइब के cola का अगर flavor बनाना है तो cola के पाउंच से इस जो हमने flavor बना के डाला है इससे आप इसके अंदर raw material डाल के flavor बना सकते हो अपने homemade घर पे बेठे flavor बना सकते हैं जितना requirement है इसे आप flavor ले जा सकते हो बजार के अंदर लाइम लेमन का flavor से एक बारे flavor बनाने के बाद एक महिना तक कुछ नहीं होता है flavor को इसका बेश्ट भी पर वन मन तक रहता है एक महिना तक कुछ नहीं होता है एक पाउंच का किमत 70 रूपी से इसके अंदर 5 किलो चीनी मिक्स होता है और 70 रूपीस का flavor मिक्स हो गया उसके अंदर से आपको 250 गलास बनेगे 200 एमेल्स के इसे 250 गलास मेक कर सकते हो एक पाउंच के अंदर से दोस्तों एक गलास बनाने का खर्चा आपको 1 रूपीया 30 पेसा एक रूपीया 40 पेसे में लेंडिंग आता है गलास के साथ में गलास, flavor, sugar, चीनी सब मिला के इसको 1 रूपीया 30 पेसे का लेंडिंग आता है इसके अंदर आपको दो ही चीजे अगर पूरा दिन आप 600-800 गलास सोडा निकालते हो है मशिन के अंदर से तो 50-60 रूपे का आइस लगेगा इसके अंदर स्टोर के लिए जो आप पानी डाल रहे है उसको स्टोर के लिए अंदर आइस डालना पड़ेगा जो पर डे रोजना 50-60 रूपे का आइस का खर्चा है प्लस आपको CO2 गेस का खर्चा है इसके अंदर रहता है CO2 बोटल में इसके अंदर से एक बार फिल होने के बाद 300 गलास सोडा बनता है इसके अंदर कि लिए दोई चीजे एक तो आइस डालो और सिवोटू ड़ालो दोचीजी मेंटेनस से और मेंटेनस अधर चांज़िस नहीं है nà eletrik का मेंटेनस ना पावर का मेंटेनस ना आप को दुकान का रेंड कोई पी चीज की इसके अदर आँझ धाला क कर सकते हो खाली पीछे से एक तार निकलता है इसका एक नौजर निकलता है जो बोटल के अंदर लगता है और कोई चीज इसके अंदर लगती नहीं अलग से दोस्तों पूरी One Setup मशीन है इसको कई भी टेबल टेप जगा पर आप इसको मशीन को रख सकते हो कोई भी काउंटर है ट्रोली है कहीं पे भी इसको बिठा के अपना एक खुद का बिजनेस कर सकते हो दोस्तो तो आज की तारीक में सबसे ज़्यादा पॉपिलर बिजनेस है दोस्तो और यह मशीन की मैं आपको प्राइस बता दू दोस्तो वैसे तो मशीन की किम्मत है 41,000 रु संबान हैं कम्प्लेट मशीन की यूनिट आएगी फुल स्टीण लेड स्टिल की यूनिट फी उसके अंदर जो एटेश्मेंट रहेके dignity स्ट्रॉंब अनर्ट बनाने के लिए के लिए मशीन के अदर पूरी यूनित आएगी उसकी और गैस का सिलिंडर आएगा व्लेवर भरने के लिए इसे चार बोटल्स ले सकते हो इसे टोटल चार बोटल्स मिलेंगे आपको प्लस आपको मशीन के साथ इस ट्राइप का पींचिंग के लिए निंबू को पींच करने के लिए चार ले व्लेगेक sort pegar comprar Commander को दे सकते हो यह मशीन के साथ में आएगा कॉंप्लीमेंटरी में पूरी मशीन की पेकिंग उसका को एक्स्टा चार्ज नहीं है यह प्राइस के अंदर आगी है वो ट्रांस्पोर्टेशन ओ लवर इंडिया कोई भी लुकेशन पे आप कोई भी जगा के लो इंडिया के कोई कोने में वहां तक का ट्रांस्पोर्टेशन चार्ज फ्री में है दोस्तों कोई चार्ज आपको पैड नहीं करना है 29,995 पैड करना है और इसके अंदर पूरा पेकेज आपको साथ में मिलेगा मशीन का प्लस इसके अंदर हमने जो हेड भी लगाया यह जो नोजल रहता है ए इतने से हेड की जो इंपोटेट है मैं इन जर्मनी का इसी एमबी कमणी का मैं आपको दिखाता हूँ इसके उपर भी नाम आपको आप अब अजुआओ देखा लो जुब करें हैं सी एमबी देखा इसी हैं अब देख सकते हो यहां पर सी एमबी ब्रांड का लिखा हुआ है अब देख सकते हैं और यहां पर इसका जर्मनी का मार्क मारा हुआ है दूसरी साइड पर देख है इसमें आप देख सकते हैं जर्मनी करके लिखा हुआ है सीमबी कम्ती का दो आपai हेड का ओन लाइन नेट के ओपर भी सर्च कर सकते हों सी एमबी करके जर्मनी तेबीकर के उसकाɒर्मनी करके उसका West से छोटे से इतने से हैड की किम्मत क्योंकि जब सामान ओरीजनल डालेंगे दोस्तों तब उसका पर्फोमस मेंलेगा बडुबिकेट्ट या हलका सामान डालेंगे तो उसका परफोमस नहीं मिलेगा जो आपको पर्फोमस चीए है जो क्वालेटी जो चील्डनेस फटनडक गल्मियों के टाइम में जो चीलिंग सिस्टम चीए है वह डालेगा पुरी मशिन स्टील सिल्स प्लस उसके अंदर में केमिकल सिस्टम भी डाला हुआ है केमिकल क्या काम करता है कि जो आदा जानकारी मसीन की फोटो वीडियो प्राइस लिस्ट सब डीटेल जानने के लिए एक बार डॉल्फिन एप्लेंज में जरूर कॉंटेक्ट कीजे दोस्तों अमारी कम्तनी का नंबर नॉट कर लिजे दोस्तों और वीडियो के नीचे ब लिंकिंग भी वो रहा है दूसरा नंबर है 9601298282 बंडे से लेके सेटर दे तक सुबह 10 बजे सामको 6 बजे तक कोई भी टाइम पे कोल करके हरेक जानकारी डीटेल फंक्शन ले सकते हो दोस्तों ठैंक्यू ठैंक्यू पर वाच्चिंग और वीडियो